हेलो फ्रेंज, अक्सल आपने देखा होगा कि जब भी हमारी नीन पूरी नहीं होती है या फिर हम अच्छे तरीके से अपने चहरे पर भ्यान नहीं दे पाते हैं तो आखों के नीचे डार्क सिर्कल्स की प्रॉब्लम हो जाती है जो कि हमारी पूरी ब्यूटी को अच्छे तरीके से डिजॉल्व कर देती है और उसे खराब कर देती है बहुत जरूरी है कि हमारे पास कोई न कोई ऐसा तरीका जरूर हो जो हमारी डार्क सिर्कल्स को हलका करें और धीरे धीरे उन्हें गायब भी कर दे आईए जानते हैं आजए एक ऐसे घरेलू नुस्के के बारे में जो की बनाने में सूपो फास्ट और सूपर आसान है और जिसे आप घर पर बना कर इस्तेमाल भी कर सकते हैं जी हाँ अगर आपके आँखों के नीचे डाक सर्कल्स की प्रॉब्लम हो गई है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है आप खीरे और नीबू बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में कहीं भी मिल सकते हैं और हम रोजाना इन दोनों चीजों का इस्तेमाल सैलेड भी करते हैं इसलिए आप खीरे को हलका सा ग्रेट करके उसके रस को एक कटोरी के अंदर निकाल लीजे इसी कटोरी के अंदर आप नीबू के रस को भी मिक्स कर लीजे और इस दोनों रस के मिक्सचर को अपनी आखों के नीचे हलके हातों से 5 मिट के लिए मसाज करें लेकिन इस बात को ध्यान रखें कि आप नीबू की मातरा को थोड़ा सा कम रखें क्योंकि नीबू के अंदर acidic मात्रा होती है इसलिए वो आपकी आँखों में जलन भी पैदा कर सकता है इसलिए नीबू की मात्रा को थोड़ा सा थम लखें और खीरे के रस की मात्रा को थोड़ा सा ज्यादा लखें आखों के नीचे इस mixture को लगाएं 5-10 मिनेट के लिए छोड़ दे और इसके बाद अपने चहरे को साफ कर लीजे ये काफी अच्छा नुस्का है आप इसे रोजाना रात को सोने से पहले ट्राइ कर सकते हैं अगर रोजाना आप इस नुस्के को करेंगे तो ये आपके dark circles को धीरे धीरे हलका कर देगा और उन्हें एक दिन गाया भी कर देगा इस वीडियो को और इस नुस्के को ज़रूर ट्राइ करिए और अपने व्यूस को हमारे साथ शेर करिए मेरी beauty और health से related वीडियो को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe दीजे